नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
रविवार 21 अप्रैल 2024, विक्रम संवत 2081, संवत्सर का नाम कालयुक्त, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास सवाल 11, आयन उत्तरायण ऋतु ग्रीष्म मास चैत्र पक्ष शुक्ल।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि त्रयोदशी जय संज्ञक तिथि अर्धरात्रि उत्तर एक बारह तक, तदंतर चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि है। त्रयोदशी तिथि में यात्रा, युद्ध, वस्त्र अलंकार, विवाह आदि मांगलिक कार्य यज्ञोपवीत को छोड़कर करने चाहिए। चतुर्दशी तिथि में शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं कहे गए हैं।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी ध्रुव उधरमुख संज्ञक नक्षत्र शाम पाँच आठ तक, तदंतर हस्त क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में विवाह, स्थिरता, अलंकार, गृहारंभ, प्रवेश, यात्रा, विपणी, व्यापार आरंभ आदि और हस्त में विद्या, विवाह, यात्रा, वस्त्र व प्रतिष्ठादिक कार्य शुभ कहे गए हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग अंतरा तीन चवालीस तक, तदंतर हर्षण नामक नैसर्गिक शुभ योग है। व्याघात की तयाजय घटियां निकल चुकी हैं। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग सूर्योदय से संपूर्ण दिवारात्रि, अमृत सिद्धि नामक शुभ योग व रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग शाम पाँच आठ से सूर्योदय तक है। करण कौलव नामकरण दोपहर ग्यारह सत्तावन तक, तदंतर तैतल व गरादिकरण क्रमशः है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज प्रदोष व्रत, अनंग त्रयोदशी, श्री महावीर जयंती, राष्ट्रीय वैशाख मास प्रारंभ आदि व्रतोत्सव है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा कन्या राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल रविवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल मध्यमान से शाम साढ़े चार बजे से शाम छह बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है। वार कृत्य कार्य रविवार को सामान्य रूप से राज्याभिषेक उत्सव, गाना बजाना, नई सवारी, वायुयान आदि का प्रयोग, यात्रा, नौकरी, पशु क्रय विक्रय, सोना, तांबा, ऊन काठ संबंधी कार्य, औषध व जड़ी बूटी आदि का संग्रह व प्रयोग, शिक्षा दीक्षा, लेना देना, अस्त्र शस्त्र व अग्नि संबंधी कार्य, न्यायिक परामर्श तथा यज्ञादि मंत्रोपदेश आदि कार्य करने योग्य है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त आज राजकीय सेवा प्रारंभ या पदग्रहण करना उत्तरा फाल्गुनी व हस्त में, प्रसूति स्नान, सगाई व रोका, विद्या आरंभ, विपणी व्यापार आरंभ, आठवां पुंसवन, सीमंत कर्म आदि उत्तरा फाल्गुनी में तथा विवाह व शल्य चिकित्सा के हस्त नक्षत्र में शुभ मुहूर्त है। शेष चौघड़िया आज प्रातः सात सैंतीस से दोपहर बारह छब्बीस तक क्रमशः चरलाभ व अमृत तथा दोपहर बाद दो दो से अपराह्न तीन सैंतीस तक शुभ के शेष चौघड़िया हैं एवं दोपहर बारह बजे से दोपहर बारह इक्यावन तक अभिजीत नामक शेष मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम प, पी, पू, श, ण आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि कन्या है। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपात से है। समायतः है जातक विलास प्रिय, धनवान, कुशाग्र बुद्धि, सत्य एवं मृदुभाषी, परोपकारी तथा अपने पुरुषार्थ से धनोपार्जन करने वाले होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग तीस बत्तीस वर्ष की आयु तक हो जाता है। कन्या राशि वाले जातकों के अथक परिश्रम व प्रयासों से कार्य क्षेत्र में प्रगति होगी। अपेक्षा अनुसार धन लाभ भी होगा।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।